नमस्कार, मैं हूँ Ajay Anand और एक नई कहानी सुनने के लिए आपका स्वागत है। यह कहानी पंचतंत्र से ली गई है और इस कहानी का शीर्षक है कौवे और नाग। तो कहानी शुरू करते हैं। किसी नदी के किनारे बरगद का एक बड़ा पेड़ था। उस पेड़ की एक शाखा पर एक कौवा अपनी पत्नी के साथ रहता था। कौवे ने उस पेड़ पर एक बहुत ही सुंदर घोंसला बनाया। कौवी ने उसमें कुछ अंडे दिए। वह बड़ी बेसब्री से अंडों से बच्चे निकलने का इंतज़ार कर रही थी। लेकिन उसी पेड़ की कोटर में एक दुष्ट नाग रहता था। नाग तो बस इस बात का इंतज़ार कर रहा था कि कब कौवा और कौवी खाना ढूँढने जाएँ। एक दिन नाग को मौका मिल ही गया। वह उस डाल पर चढ़ा और अंडों को सफाचट कर गया। कौवा और कौवी भी तब तक वहाँ पहुँच चुके थे। उन्होंने नाग से बहुत मिन्नतें की, लेकिन नाग पर उसका कोई असर नहीं हुआ। अब तो हर बार का यह किस्सा हो गया। कौवी बड़ी उम्मीद से अंडे देती थी और हर बार वह दुष्ट नाग उसका निवाला बना लेता था। बेचारी कौवी बहुत उदास रहने लगी थी। लेकिन कौवा उस नाग से हमेशा के लिए छुटकारा पाने का उपाय सोचता रहता था। एक दिन उसके दिमाग की बत्ती जल ही गई। एक दिन राजकुमारी नदी में नहाने गई। कौवा बस सही मौके की तलाश में था। जब राजकुमारी अपनी सहेलियों के साथ मौज मस्ती में खोई हुई थी तो कौवे ने उसके कपड़ों पर पड़े हार को उठा लिया। हार को लेकर कौवा उड़ा और उसे नाग के कोटर में गिरा दिया। जब राजकुमारी नहाकर लौटी तो उसे अपना हार नहीं मिला। उसने राजा से यह बात बताई। राजा ने फ़ौरन अपने सिपाहियों को हार की खोज में भेजा। उनमें से एक सैनिक ने नाग के बिल में हार को देख लिया। फिर सैनिकों ने नाग को मारकर हार वापस ले लिया। इसके बाद कौवे का परिवार फलने फूलने लगा और वह सुख से रहने लगा। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि सही अकल लगाने से हम बड़ी से बड़ी मुसीबत को भी पछाड़ सकते हैं। तो कहानी यहीं समाप्त होती है। Thank you.